हेलो फ्रेंड्स हेल्दी लाइफस्टाइल चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे पालक चिकन यह सिरफ एक टेस्टी और लजीज डिश ही नहीं बलकि इसके कई हेल्थ बेनिफिट्स हैं पर हेल्थ बेनिफिट्स हमें तभी मिलेंगे जब हम कुछ बातों का ध ख्यान रखेंगे तो वो टिप्स में आपको सासात में देती रहोंगी तो चलो हम मिलके बनाती हैं पालक चैनल में जाहिए वन टीजपून जीरा वन पीस दाल जीनी दो लॉंग वन बेलीफ दो ग्रीन इलाइचीज एंड वन टीजपून गनिया पाउडर और पांच मीडि ब्लेंडर में ब्लेंड किया है और इसको हमने कोई बॉयल नहीं किया क्योंकि बाद में जब हम इसको कुक करेंगे तो यह फिर इसकी ओवर कुक होने का डार है जिसके कारणी रिशन जो है वो खतम हो जाएंगे और हमने लिए 50 ग्राम चॉप्ट पालक और 750 ग्राम लिए हमने टू टेबल स्पून कर लिया उसमें हाफ टी स्पून देगी लाल मिर्च और वन टी स्पून सॉल्ट वन टी स्पून कोरियंडर पाल्ट टी स्पून गरम मिक्स किया है और कर्ड की पेस्ट बना के उसको चिकन के उपर अच्छी तरह लगा दी और उसको रफली चॉप्ट लसून अद्रक्स डाल के मिक्स करके उसको अच्छी तरह सौते करेंगे तब तक करेंगे जब तक कि प्याज जो है वो हल्का ब्राउन होना शुरू हो जाए जब हल्का ब्राउन हो गया तो उसमें हमने एड़ किये टमाटो एंड ग्रीन चिली और थोड़े जो मैंने आपको पहले बताए हैं वो सारे एड़ करतेंगे और फिर उसमें एड़ करेंगे पेस्ट अनियान और टमाटो की पेस्ट और उसमें फिर हम एड़ करेंगे वान टी स्पून लाल मिर्च वान टी स्पून हल्दी वान टी स्पून सॉल्ट ध्यान रखना है कि हमने marination करते हुए भी सारे masalay डाले हुए हैं तो इसमें हम masalay उस हिसाब से ही डालेंगे कि चिकन में जादा masalay ना हो जाएं तो हमने अब इसको सारे masalay डालके अच्छे से बून लेना है जब ये हलका हलका oil छोड़ने लग जाए तो फिर हमें पता चल जाएगा कि हमारा masalay जो है वो ready हो रहा है तो फिर उसमें हम एड़ करेंगे marinated chicken marinated chicken को एड़ करने के बाद फिर अच्छी तरह इसको भून लेंगे चिकन को जितना अच्छी तरह भूना जाए उतना ही अच्छा होता है और भूनने के बाद जब अच्छी तरह भून जाए पानी सूख जाए तो फिर हम एड़ करेंगे पालक और पालक को अच्छी तरह जैदा नहीं भूनेंगे बस एक जाए दो मिनट के लिए भून के फिर इसको ढखके 20 मिनट के लिए slow flame पे रख देंगे और कोई पानी नहीं आपको लगे तो आप 2 टेबल स्पून तक पानी आड़ कर सकते हो अगर ना लगे तो कोई ज़रूरत नहीं है और 20 मिनट के बाद हमारा गरम गरम पालक चिकन रेड़ी है आप इसको enjoy करें नान के साथ, प्रांठे के साथ, चपाती के साथ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें